9 नवंबर 2019 को राम मंदिर और बाबरी मस्जिद का फैसला आया था। 5 अगस्त 2020 को राम मंदिर का निर्माण यानी भूमि पूजन हो चुका है और राम मंदिर का निर्माण शुरू हो चुका है दोस्तों। पर दोस्तों अयोध्या से एक बहुत ही बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही है। पर दोस्तों 9 नवंबर 2019 को जब राम मंदिर और बाबरी मस्जिद का फैसला आया था तो ये 400 से 500 साल पुराना केस सुलझा था। एक तरफ हिंदू जो थे वो खुश हो रहे थे कि राम मंदिर अब बनेगा, वहीं मुसलमान थोड़े मायूस भी थे, पर उन्होंने इस सुप्रीम कोर्ट का फैसला माना और सुकून से कोई भी झगड़ा कोई भी हिंसा नहीं हुई। उन्होंने सब मुसलमानों ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला है हम मानेंगे, पर हम मायूस हैं थोड़े, पर सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया है हमारे सर पर है और हम उसको मानेंगे दोस्तों। पर दोस्तों अभी 5 अगस्त 2020 को राम मंदिर का निर्माण शुरू हो गया। अब अयोध्या से दोस्तों बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही है। क्या है बड़ी खबर, मैं आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी बताऊंगा दोस्तों। उससे पहले मैं आपसे कहना चाहूंगा अगर आप भी मानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने राम मंदिर और बाबरी मस्जिद का फैसला गलत सुनाया था तो आप इस वीडियो को प्लीज जरूर लाइक कर दिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दिए ताकि मैं जब भी नई वीडियो लेकर आऊंगा दोस्तों आपको पता चल जाएगा। दोस्तों अयोध्या में एक लोग ये कहते हैं, जो भारतीय जनता पार्टी के आरएसएस के लोग हैं, ये राम की नगरी है और इसमें मतलब ये ऐसा टीवी चैनलों पर ऐसा माहौल बनाया जाता है कि अयोध्या में और कोई नहीं है, सिर्फ ये जो अयोध्या है ये हिंदुओं की है और ये राम की नगरी है। पर दोस्तों मैं आपको एक चीज बता दूं, अयोध्या के अंदर शीश अलैहिस्सलाम की मज़ार भी है, यानी आदम अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे शीश अलैहिस्सलाम और अल्लाह के नबी की मज़ार भी है वहां पर। इसका मतलब ये नहीं है कि वहां पर अब राम मंदिर बनने जा रहा है तो वह अयोध्या राम की है और राम जी की है और राम मंदिर जो बनेगा वो अयोध्या के अंदर जो बन रहा है और ये सिर्फ अयोध्या जो है वो हिंदुओं की है, ऐसा कुछ नहीं है। शीश अलैहिस्सलाम की वहां पर मज़ार भी है और शीश अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे दोस्तों। वहीं दोस्तों मैं आपको बता दूं, एक राम मंदिर के निर्माण में रुकावट भी आई है। राम मंदिर के निर्माण में रुकावट इसलिए आई है, निर्माण इसलिए रुका क्योंकि बरसात के कारण अयोध्या के अंदर बाढ़ आ गई। वो बाढ़ जो आ गई वो बहुत ज्यादा पानी हो गया, जिसके कारण बारिश जब तक बरसात होती रहेगी, बरसात खत्म नहीं होगी जब तक राम मंदिर का निर्माण यानी स्टार्ट नहीं होगा, राम मंदिर नहीं बनेगा। यही बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही है सूत्रों के हवाले से कि राम मंदिर का जो निर्माण है वो रुक गया है बाढ़ के कारण यानी बारिश के कारण। चलिए आपकी प्रतिक्रिया इस पर आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी जरूर बताइएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा, लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि मैं जब भी नई वीडियो लेकर आऊंगा दोस्तों आपको पता चल जाएगा। चलिए इस वीडियो में इतना ही।